और दनेगी बोरि क्युकि मैं भी ग्रोकिन खाने वला हूँ या दोस्तो आप क Abe Sun Hum भौट सारे लोगों को कहते हुए सुना होगा कि बौरी बनाने के लिए प्रोटिन बहुत ज़ुरी है लेकिन आप चोग गए होगे क्यूंके जो कर रहा हूँ यह दो थो हम तो IPO की अफडेट देते हैं तो इस बार प्रोटीन के बारे में क्यूं कि इस बार हम बात करने वारे है प्रोटीन की कोप्विो के अप दो थो इस वड्यों में,ों इस वीनिते की बारे में इस एक ही वीडियो के अंदर तो वीडियो एंट तक जरूर देखना So hey guys, welcome back with another video of the IPO और जैसा कि मैंने आपको बताया, इस वीडियो में हम बात करने वाले है मुक्का प्रोटूस के IPO के बारे में जिसमें हम जानेंगे इस कंपनी की डिटेल, इसकी financial डिटेल, इसकी IPO की डिटेल, क्या है इसका अधरे मार्केट में रिवान, क्या है इस IPO में इंवेस्ट करके आपके वैल्स ग्रियेट हो पाए है यह सब कुछ जानेंगे इस एक ही वीडियो में जो बिनावत गवाय स्टार्ट करते हैं इस IPO होगा डिटेल एनानिसिस तो दोस्तो मुक्का प्रोटिन लिमिटेर का IPO जो है वो 39 परवरी से उपन होगा वही 4 मार्क तक आप इसमें इंवेस्ट कर पाओगे इसका साइज है वो 214 करों पेगा टेह किया गया है और इसमें 8 करोड़ से मिजए ज्यादा एक वीटी शेयर इशी किये गया है इसकी face value जो हो एक रुपे पर रिक्विटी शेयर टेक की गई और इसका price बेंट छमगुश से लिके 28 रुपे टेक किया गया है return बोलता 35% क्यों है BS के लिए इसमें 50% और NII के लिए 15% भी सेव रखा गया है जोस्तो when board segment का IPO होने वाला है इसमें lot size 535 से रुकित्य की गई है as investor आपको इसमें 14,980 रुपेंग वेश्ट करने पड़ेंगे इसके allotment और listing के अगर मैं बात करूँ तो 5 March को आपको इसका allotment मिल सबता है अब दोस्तो नज़र डालते हैं इस IPO की valuation point और इसका earning पर share है वह 1.10 पर equity share है इसकी return on net worth 27.45% है और इसका net asset value और इने वी जो है वह 3.97 पर equity share है की गई है दोस्तो इसके financial reports पर अगर मैं नज़र डाले तो financial year 2021 में company का revenue 609.45 पर पर पहुंच गया था और इसका profit जो है वह 11.01 करून पर था financial year 2022 में company का revenue 704.15 पर पहुंच गया और इसका profit 25.82 करून पर पहुंच गया financial year 2023 में company का revenue 1183.80 करून पर पहुंच गया वही यह company जो है वह 47.53 करून पर profit पहुंच गई financial year 2030 के च्छे मेनों पर रिपोर्ट अगरम देखे तो इसका revenue 602.88 करून पर पहुंच गया और इसका profit 32.80 करून पर पहुंच गया इसके promoters की अगर मैं बात करूँ तो कलंदन मौहमबबन हैरीज कलंदन मौहमबब आरीफ और कलंदन मौहमबबन अलताब जो है इसके promoters है इसके lead manager और merchant banker के तोर पर finance security private limited को तेह किया लाया है वह इसके रेजिस्टार के तोर पर cameo corporate services limited को तेह किया गया यानि आप आपका अलोट में जो है वो cameo corporate services की official site पर जाके चेक कर सकते हो दोतों नदर डाते है इसके gray market premium में क्या आल चल चल रही है उसके उपर तो फिड़ाल अभी ग्रे मार्केट premium में 15 रुपे के premium पर trade कर रहा है आप सब जानते हैं मार्केट sentiment के इसका अपडेट होता रहता है वह सकता है जिस दिन आप अमरे विडियो देख रहे हो उस दिन भी इसका अग्रे मार्केट प्रेम कुछ और ही हो लेकिन वो डीपाइड अगर आपको चेक करना है तो उसकी लिंक हमने आपको description box में दे दी है यानि वहाँ पे जागे आप इस कंपनी का डेटर जी एंप डे बाइडे चेक कर सकते हो तो तो कोई भी कंपनी में अगर आप इंवेस्ट करते हो तो उस कंपनी की प्रोफाइल यानि डीटेल जाहना भी आपके लिए बेहत ज़रूरी है आए नगर डालते ह का उत्पादन और सप्लाई भी करती है कंपनी बहरेन, मंगलारेश, चिले, इंडोनेशिया, मलेशिया, मानवार, फिलिपिन, चाइन, साओधी अरेबियन, साओथ कोरिया, रिमान, ताइवान, एन वियेकनाम, साहिन, दस से भी अधिक देशों में अपना उत्पादन एक्स विदाय संचानित करती है, जिन्में चार भारत में और दो ओमान में है, जो इसकी विदेशी साह कंपनी ओस्यन, एक्वेटिक प्रोटीन, एलन सी के पास है, इसके अलावा कंपनी थ्री ब्लेंडिंग प्लैंट्स और फाइव स्टोरेज के तैसिलिटी संचानित करती है, ज इसका में बोर्ड सेग्वेंट में आई प्यों आने जा रहा है, जोस्तों इससे अंदादा आईए गया होगा, कि आपको अप्लाइज जरूर करना चाहिए, वाइट डिया आपके लिए फाइदे का सोधा साबित हो सकता है, आपका जरिया में साल लॉग टम रखना, जितने लगाओ अब बैन आइकन भी रवा दिना, तब याने वने सभी वीडियो की नोटिविगेशन आपको सब से पहले मिलती रहे, तो फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, नेक्स वीडियो में नेक्स आईप्यों की अपडेट के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए तेन दियो सो मैं